नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स डॉट शिक्षा वेबसाइट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं डिस्कस करूंगा best processor under ten thousand rupees, दस हज़ार रुपये से कम कीमत में बढ़िया प्रोसेसर कंप्यूटर सिस्टम के लिए। दोस्तों, दस हज़ार रुपये से कम कीमत में अभी एक बढ़िया बेस्ट सेलिंग प्रोसेसर है इंटेल ब्रांड का Intel i three nine one double zero F processor की अभी की कीमत है मार्केट में सात हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये। दस हज़ार रुपये से कम कीमत में यह processor one of the best selling option है मार्केट में। तो दोस्तों, अब जानते हैं Intel i three nine one double zero F processor के बारे में विस्तार से। शुरुआत करते हैं इसके की फीचर्स एंड फंक्शन से। इस प्रोसेसर का सॉकेट है वन वन फाइव वन और यह सपोर्ट करता है chipset E Z three seven zero, E Z three nine zero, H three one zero, H three seven zero, B three six zero, B three six five and Q three seven zero. इस प्रोसेसर के लिए इंटेल ब्रांड देती है तीन साल की कंप्लीट सर्विस वारंटी। बढ़िया परफॉर्मेंस के लिए इस प्रोसेसर में है चार कोर, जिसके द्वारा प्रोसेस होता है चार थ्रेड, एक कोर प्रोसेस करेगा एक थ्रेड। इस प्रोसेसर का कैच मेमोरी है six M B, base clock speed है three point six gigahertz, bus speed है eight giga transfer per second और टी डी पी है सिक्सटी फाइव वाट। यह सपोर्ट करता है total max RAM size sixty four G B, RAM type D D R four, RAM frequency चौबीस सौ मेगाहर्ट्ज़ और एक साथ यह सपोर्ट कर सकता है मैक्सिमम टू रैम चैनल। अब आइए बात करते हैं इसके ग्राफिक्स की। उत्तरी के इसमें तो ग्राफिक्स है ही नहीं। इस प्रोसेसर के लिए आपको खरीदना होगा डेडिकेटेड ग्राफिक्स, क्योंकि इसमें नहीं दिया गया है इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स। दोस्तों, इस इंटेल प्रोसेसर का एक बढ़िया विकल्प है मार्केट में दस हज़ार रुपये से कम कीमत में A M D Ryzen three बत्तीस सौ जी, इसकी कीमत है आठ हज़ार चार सौ नब्बे रुपये। अब आइए जानते हैं इस ए एम डी प्रोसेसर के बारे में विस्तार से। शुरुआत करते हैं इसके की फीचर्स एंड फंक्शन से। यह प्रोसेसर सपोर्ट करता है सॉकेट ए एम फोर और इसके द्वारा सपोर्टेड चिपसेट हैं A M D three hundred series, A M D four hundred series और A M D five hundred series के सारे चिपसेट। ए एम डी ब्रांड देती है अपने इस बढ़िया बेस्ट सेलिंग डेस्कटॉप प्रोसेसर के लिए तीन साल की कंप्लीट सर्विस वारंटी। बढ़िया परफॉर्मेंस के लिए इस प्रोसेसर में है चार कोर, जो प्रोसेस करता है चार थ्रेड, एक कोर एक थ्रेड। इसका कैच मेमोरी है six M B, base clock speed है three point six gigahertz, T D P है सिक्सटी फाइव वाट। यह प्रोसेसर सपोर्ट करता है max RAM size sixty four G B, RAM type D D R four और RAM frequency three thousand megahertz और यह सपोर्ट करता है दो रैम चैनल। इस ए एम डी प्रोसेसर में इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स, जो कि है रेडॉन वेगा एट, जिसमें है एट कोर और जिसका फ्रिक्वेंसी है बारह सौ पचास मेगाहर्ट्ज़।
तो दोस्तों अब कंपेयर करते हैं Intel i three nine one double zero F को A M D Ryzen three बत्तीस सौ जी के साथ। Intel i three nine one double zero F में है चार कोर चार थ्रेड, क्लॉक स्पीड है three point six gigahertz, cache memory है six M B, T D P है सिक्सटी फाइव वाट और इसमें ग्राफिक्स नहीं है। A M D Ryzen three बत्तीस सौ जी में है चार कोर चार थ्रेड, क्लॉक स्पीड है three point six gigahertz, cache है six M B, T D P है सिक्सटी फाइव वाट और इसमें है इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स। लेकिन परफॉर्मेंस के मामले में बेहतर है, नंबर वन है, अव्वल है, अग्रणी है, सबसे बढ़िया है Intel i three nine one double zero F. अब आइए करते हैं इन दोनों डेस्कटॉप प्रोसेसर का cost analysis. Intel i three nine one double zero F की कीमत है अभी मार्केट में सात हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये। इस प्रोसेसर को चाहिए डेडिकेटेड ग्राफिक्स, जिसकी कीमत पड़ेगी तीन हज़ार से पाँच हज़ार रुपये के रेंज में, तो मान लेते हैं चार हज़ार रुपये। इसके साथ नहीं आता कूलर फैन, तो वह भी आपको ख़रीदना पड़ेगा, जिसकी कीमत पड़ेगी पाँच सौ रुपये। तो फाइनल कॉस्ट आपको पड़ेगा लगभग बारह हज़ार रुपये। A M D Ryzen three बत्तीस सौ जी की अभी की कीमत है मार्केट में आठ हज़ार चार सौ नब्बे रुपये। इसमें ग्राफिक्स कार्ड इंटीग्रेटेड है, तो इसके लिए ग्राफिक्स कार्ड नहीं खरीदना होगा। इस प्रोसेसर के साथ आता है कूलर इसके सेल्स बॉक्स में, तो कूलर भी नहीं खरीदना होगा। तो इसके लिए फाइनल कॉस्ट पड़ेगा आठ हज़ार चार सौ नब्बे रुपये, जो कि लगभग साढ़े तीन हज़ार रुपये कम है इंटेल ब्रांड के इस बढ़िया best selling quad core processor के तुलना में। तो Intel i three nine one double zero F के लिए फाइनल कॉस्ट पड़ेगा लगभग बारह हज़ार रुपये। अगर आप इसमें थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ और मिला देते हैं तो आपको मिल जाएगा A M D Ryzen five चौंतीस सौ जी, जिसकी अभी की कीमत है मार्केट में तेरह हज़ार चार सौ नब्बे रुपये। इसमें है चार कोर आठ थ्रेड, तो हर एक कोर प्रोसेस करता है दो थ्रेड। इसका क्लॉक स्पीड है three point six gigahertz, cache memory है six M B, T D P है सिक्सटी फाइव वाट और इसमें भी इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स जो कि है Radeon R X Vega eleven. इसमें ग्यारह कोर और फ्रिक्वेंसी है चौदह सौ मेगा हर्ज। अब आइए सेलेक्ट करते हैं मदरबोर्ड इन सारे प्रोसेसर के लिए। दोस्तों इन सभी प्रोसेसर के लिए कॉम्पैटिबल मदरबोर्ड को खरीदने का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इंटेल प्रोसेसर के लिए आपको देखना है socket one one five one और चिपसेट इनमें से कोई एक। इन दोनों ए एम डी प्रोसेसर के लिए देखना है सॉकेट ए एम फोर और चिपसेट इनमें से कोई एक। जो भी मदरबोर्ड चुनेंगे आप वह कौन कौन से प्रोसेसर सपोर्ट करता है देख लीजिएगा रीवेरिफिकेशन के लिए। इन सभी प्रोसेसर के लिए ram खरीदने का लिंक इस वीडियो के नीचे दिया गया है।
दोस्तों, ग्राफिक्स कार्ड के सिलेक्शन में बहुत सारे फैक्टर्स हैं, जिसमें है motherboard, कैबिनेट, नए ग्राफिक्स कार्ड के लिए बजट, कंप्यूटर सिस्टम का किस तरह से इस्तेमाल होने वाला है और कई सारे फैक्टर को ध्यान में रखना होता है। कंप्यूटर में कोई चीज़ जो सबसे पहले ख़राब होती है वह है graphics. No graphics no display. तो बेहतर होगा कि ग्राफिक्स कार्ड उसी दुकान से ख़रीदें जहां कंप्यूटर सिस्टम बनवाएंगे, यानी कि असेंबल करवाएंगे। दोस्तों, जो भी प्रोसेसर मैंने डिस्कस की इस प्रेजेंटेशन में, उन सभी को खरीदने का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों, अगर आपको यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for your time.